नमस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज हम दो रंका ये खुबसुरत सा डिजाइन बनाएंगे जिसे आप बच्चों के स्वेटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, गोटी में चाहे किसी भी मन चाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं इसे बनाने के लिए छे के मल्टिपल फंदे चाहिए, तो चलिए हम डिजाइन बनाते हैं मैं डिजाइन इसी के ऊपर बना रही हूँ, आप इसे पहली लाइन समझें तो बार्डर बनाने के बाद आप दूसरे रंग का उन अटैश कर लेंगे फिर एक फंदा दूसरे रंग के उन से सीधा फिर दो फंदा स्लिप करेंगे फिर चार फंदा सीधा एक दो ती चार फिर दो फंदा स्लिप करेंगे इन ही छे फंदों को चार फंदा सीधा बनना है और दो फंदा स्लिप करना है फिर चार फंदा सीधा बनेंगे और दो फंदा स्लिप करेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करेंगे और रॉंग साइट से बुने हुए फंदे उल्टे बुनेंगे और स्लिप किया हुए फंदा स्लिप करते जाएंगे डिजाइन का तीसरा लाइन दूसे रंग के उनसे ही पहला लाइन ही दो जाएंगे यानि बुने हुए फंदे सीधा बुनते जाएंगे और स्लिप किया हुए फंदा स्लिप करते जाएंगे यानि दूसे रंग के उनसे हमें चार लाइन बुनना है बुने हुए फंदे सीधा बुनते जाएंगे और स्लिप किया हुए फंदा स्लिप करते जाएंगे और रॉंग साइट से बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे और स्लिप क्या हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे इस तरह हम चार लाइन कंप्लेट कर लेंगे पाशवी लाइन बार्डर वाले उन से बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे उन दूसरी ओर करेंगे slip किया हुआ फंदा slip करेंगे उन अपनी ओर करेंगे बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip करते जाएंगे इसी तरह करते हुए पाचवी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे और छटी लाइन में सबी फंदे उल्टे साथवी लाइन और सामने से अब दूसरे रंग काउन लेंगे और चार फंदा सीधा बुन लेंगे एक, दो, तीन, चार फिर दो फंदा स्लिप करेंगे फिर चार फंदा सीधा बुनेंगे स्लिप किया हुआ फंदा इन बुने हुए चार फंदों का बीच वाला फंदा यानि दूसरा और तीसरा फंदा है और ये दो फंदा जो हमने स्लिप किया था तो वो दो फंदा और उसके एक साइड वाले फंदे इन चार फंदों को हम सीधा बुन लेंगे देखिए ये बुने हुए फंदे में से ये दूसरा फंदा है और ये तीसरा फंदा है और स्लिप किया हुए फंदा दो फंदा और एक फंदा इस साइट से एक फंदा इस साइट से चार फंदे लेंगे और उनको सीधा बुन लेंगे और wrong side से बुने हुए फंदे उल्टे और slip किया हुआ फंदा slip करते जाएंगे 9th row, 7th row की तरह ही बुना जाएगा यानि लाल रंगे उन से ही बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip करते जाएंगे और wrong side से बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip करते जाएंगे इस तरह लाल रंके उनसे हम चार लाइन बुन लेंगे 11th row अब पीले रंके उनसे slip बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip करते जाएंगे बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे उन दूसरी ओर करेंगे slip किया हुआ फंदा slip करते जाएंगे इस तरह पूरी लाइन कम्पलीट कर लेंगे और 12th row में यानि wrong side से सभी फंदे उल्टे और wrong side से सभी फंदे उल्टे बारा लाइन का ये repeated design है और design बन के त्यार है सामने से ये देखिए ऐसा दिखाई दे रहा है और wrong side से ऐसा बनाने में आसान और बढ़ने के बाद देखिए कितना खुबसूरत बिंगनर्स भी इसे आराम से बना सकते हैं तो friends, design आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने sweater में बनाएए इसे like कीजे, channel को subscribe कीजे design को अपने दोस्तों में, अपने रिश्टेदारों में शेयर कीजे bell icon प्रेस कीजे ताकि आने वाले वीडियो का notification मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद